किसान भाई, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पराली के लिए अलग मॉडल बनता है। आप पराली के अंदर ज्वार बाजरे की कटिंग कर सकते हो, लेकिन ज्वार बाजरे वाली मशीन में आप पराली की कटिंग कभी भी नहीं कर सकते। यानी कि इस मशीन में आपको पाँच पैकेट फ्री में मिलते हैं, तो यानी पंद्रह ब्लेडें आपको इस मशीन के साथ मिलेगी। और गियर बॉक्स की बात करूँ तो एक साल के आपको गियर बॉक्स की गारंटी मिलेगी, piece to piece change, first speed, second speed, three speed. किसान भाई, इन ब्लेडों से आपको ये फ़ायदा होता है कि जब तक ये ब्लेड आठ एम एम से एक एम एम नहीं होती है तब तक आप इसे धार लगाकर कंटिन्यू चला सकते हो। किसान भाई, अगर इसकी बात करें तो इस मशीन में चार ब्लेड है, इसे आप तीन भी कर सकते हो, दो भी कर सकते हो, तो मात्र आपको एक से दो दिन के अंदर ये डिलीवरी हो जाएगी। नमस्कार किसान भाई, मैं आपका दोस्त मनीष जाट, आप देख रहे हैं agritech master यूट्यूब चैनल। किसान भाई, आज आपके लिए श्याम एग्रो इंडस्ट्री केकड़ी, जो कि अजमेर राजस्थान के अंदर स्थित है, वो आपके लिए tractor kutti machine लेकर आए। किसान भाई, ये बहुत ही हैवी क्वालिटी की कुट्टी मशीन है। इसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो के अंदर देंगे कि इसके अंदर कितने व्हील है, कौन सा गियर बॉक्स है, कितने स्पीड वाला है, आपको इस मशीन के साथ क्या-क्या मिलेगा, इस मशीन की क्या गारंटी रहने वाली है, आपको किस प्रकार मिलेगा, होम डिलीवरी की क्या प्रक्रिया रहेगी, इसकी एक घंटे की क्या कैपेसिटी है, कितने एचपी ट्रैक्टर से चलेगा, और इसके अंदर जो व्हील लगे हुए हैं इनकी क्या क्वालिटी है, इसके अंदर कौन सी ब्लेड हैं, आपको किस प्रकार ऑपरेट करना है, किस प्रकार सेटिंग करना है, संपूर्ण जानकारी। तो इस कमाल के वीडियो में अंत तक बने रहे। और जो दोस्त हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए वो चैनल को लाल बटन दबाकर फ्री में सब्सक्राइब करें। किसान भाई, सबसे महत्वपूर्ण रहता है मशीन का चेचिस कि कितने इंची का चेचिस है, तभी मशीन की मजबूताई का पता चलता है। अगर इस चेचिस की बात करें तो इस मशीन में आपको छः तीन का चेचिस मिलेगा। और जैसे ही यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पीटीओ जो आपकी ट्रैक्टर से ऑपरेट होकर इसके अंदर चलेगा लगेगा, तो यह आपको नब्बे डिग्री वाला मिलेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं नब्बे डिग्री घूम रहा है। सबसे हेवी क्वालिटी का पीटीओ है ये, बहुत ही मजबूताई के साथ बनाया हुआ पीटीओ है, गोल पाइप के अंदर। जैसा कि आप देख, आपने चौकोर पाइप के अंदर देखा होगा, लेकिन इसके अंदर भी झिर्रियाँ हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसके अंदर भी है, जिससे कि पीटीओ कभी भी फटने वटने जैसी आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे इसकी अगली तरफ चलते तो जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, तीन बेल्ट के अंदर दो पुलियां लगी हुई, एक ऊपर एक नीचे। अगर कुछ समय चलने के बाद में आपकी बेल्टें लूज भी होती है तो यहाँ पर दो नट बोल्ट दिए हुए हैं जिनसे कि आप इसे टाइट कर सकते हो। और मशीन को खड़ा करने के लिए बैलेंस अच्छा बना रहे, इस कारण से इसके दोनों तरफ पग्गे लगे हुए हैं, जिससे कि आप अपनी मशीन को खड़ी करोगे। जैसे ही इस तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको बैलेंस व्हील मिलेगा। किसान भाई, व्हील का महत्व मैं आपको बताता हूँ। मशीन के अंदर जितना हेवी व्हील होगा उतना ही ट्रैक्टर पे लोड कम पड़ेगा। अगर ट्रैक्टर की बात करें तो कितने एचपी ट्रैक्टर पे चलेगा, तो किसान भाई ये ट्रैक्टर लोड फ्री है बिल्कुल, यानी सबसे छोटा ट्रैक्टर तीस एचपी का, तो तीस एचपी का ट्रैक्टर भी होगा ना आपके पास तो भी ये मशीन आराम से चलेगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ट्रैक्टर पर लोड पड़ रहा है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे ही इसकी अगली तरफ आते हैं तो महत्वपूर्ण रहता है इसके दिल और धड़कन का जो काम करता है।
इसका मेन व्हील, यानी कि मेन व्हील जितना हेवी होगा, जितना अधिक वजन होगा, उतना ही ट्रैक्टर पर लोड कम पड़ेगा और मशीन पर भी एक अच्छा बैलेंस बना रहेगा। उससे पहले मैं आपको इसकी बूम की जानकारी देता हूँ किसान भाई। मेरी हाइट पाँच फीट दस इंची है। अगर इसकी बूम की बात करें कि ज़मीन से कितने फीट है तो ज़मीन से ये आपको दस फीट बूम मिलेगी। अगर आपको एक्स्ट्रा भी बढ़वानी है कि हमें गाड़ी के अंदर पंद्रह फीट चाहिए, तेरह फीट चाहिए, तो ये जो आप बीच वाला बॉक्स देख पा रहे हो, इस प्रकार का एक और बॉक्स बीच के अंदर लगा सकते हो। अगर आपको कम करना है तो इस बॉक्स को खोल कर इसको यहाँ पर लगा दो, उसको भी लगा। अगर आपको ऊपर बूम नहीं लगानी तो यहाँ पर एक प्लेट लग जाएगी, तो आप इस बूम को भी हटा सकते हो। अब आपको महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं इसके ब्लेड और इसके व्हील के बारे में। अब किसान भाइयों, इसके व्हील के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूँ। व्हील से पहले आपको मैंने जानकारी दी थी फेंक के बारे में। तो देखिए कि यहाँ पर ये प्लेट लगी हुई है, कितनी मोटी प्लेट लगी हुई है, जिनसे कि फेंक के अंदर कोई दिक्कत नहीं आएगी। कितने भी हाइट तक फेंकोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, इनका बैलेंस बहुत अच्छा बना रहेगा। और इनके बेरिंग देखिए किसान भाई आप, बेरिंग कितने हेवी क्वालिटी के हैं, जिनसे कि आपको बेरिंग तोड़ने करने जैसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। सापट की बात करें तो वो भी बहुत हेवी है। अब किसान भाई इसकी ब्लेड के बारे में जानकारी देता हूँ। ये इसमें अभी आठ एम एम की ब्लेड लगाई हुई, क्योंकि किसान भाई ने डिमांड की है कि हमें गन्ने की कटाई करनी है, इस कारण से इसमें अभी फ़िलहाल आठ एम एम की ब्लेड लगाई हुई है, ओरिजिनल पुजारी की कार्बन स्टील की। किसान भाइयों, मार्केट से आप सावधान रहे, क्योंकि मार्केट के अंदर कुछ लोग बोलते हैं कि आठ एम एम की ओरिजिनल पुजारी की ब्लेड है, लेकिन किसान भाई वो नोकल पुजारी की रहती है। पुजारी की ब्लेड की यह पहचान है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं पुजारी लिखा हुआ है। आप जब भी देखें तो बताइए कि पुजारी लिखा हुआ है। यहाँ पर इस पर सील लगी हुई है, ओरिजिनल पुजारी की यह पहचान है। किसान भाई, इन ब्लेडों से आपको यह फ़ायदा होता है कि जब तक ये ब्लेड आठ एम एम से एक एम एम नहीं होती है, तब तक आप इसे धार लगाकर कंटिन्यू चला सकते हो। किसान भाई, अगर इसकी बात करें तो इस मशीन में चार ब्लेड है, इसे आप तीन भी कर सकते हो, दो भी कर सकते हो, वो आपकी इच्छा अनुसार आप कर सकते हो। अब किसान भाई, आपको बताइए कि कटिंग आपको किस प्रकार परफेक्ट लेनी है। जैसे कि आप फिलहाल देख पा रहे हो, ये जवाड़ी और ब्लेड का जो डिस्टेंस है वो बहुत ही कम है। किसान भाइयों, जैसे कि आपकी जवाड़ी हो गई, जितने कम गैप के अंदर आपकी ब्लेडें चलेगी उतनी अच्छी कटिंग आएगी, आपको किसी भी प्रकार की कटिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब किसान भाई महत्वपूर्ण बात करते हैं इसके गियर बॉक्स के बारे में, हम आपको जानकारी देते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, भारत के अंदर दो ही गियर बॉक्स सबसे बेस्ट है, एक तो ट्विंकल और एक आरएमवी। किसान भाई, ये जो आप गियर बॉक्स देख पा रहे हो हांडी वाला, मार्केट के अंदर पेटी वाला आता है और बोलते हैं कि हम 3 स्पीड दे रहे हैं, लेकिन किसान भाई अगर मेरा सजेशन ये है, जहाँ तक मैंने किसान भाई से मालूम किया है, चलते हुए भी देखा है, तो किसान भाई की फर्स्ट चॉइस है आरएमवी या ट्विंकल, दोनों ही सबसे बेस्ट गियर बॉक्स है। अगर आपको ट्विंकल चाहिए तो ट्विंकल भी मिल जाएगा, आरएमवी इसके अंदर लगा हुआ है। और गियर बॉक्स की बात करूँ तो एक साल के आपको गियर बॉक्स की गारंटी मिलेगी, piece to piece change, no argument, यानी कि आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका गियर बॉक्स ख़राब होता है तो बोलना है कि हमारा गियर बॉक्स ख़राब हो गया। वैसे आती बहुत कम दिक्कत है, लेकिन कभी आ भी जाती है तो आपको पुराना देना है, नया लेना है।
अगर इस गियर बॉक्स की बात करें तो इसके अंदर 20 लीटर ऑयल ग्रीस की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन बाहर कई जगह क्या है कि 10 लीटर डालते हैं, 12 लीटर डालते हैं। लेकिन आप जब भी लो तो एक बार पूछना कि कितने लीटर ऑयल ग्रीस मिल रहा है हमको। इसकी बात करें तो इसमें आपको 20 लीटर ऑयल ग्रीस मिलेगा। आपकी भी यही चॉइस रहनी चाहिए कि हमें 20 लीटर ऑयल ग्रीस कंप्लीट चाहिए। कोई बोलता है कि हम डाल कर देंगे तो आप ये भी कह सकते हो कि हम ये डालकर मत दो, हमें दे दो, हम खुद ही डाल लेंगे। अब इसकी बात करते हैं, जैसा कि आप ये हैंडल देख पा रहे हैं, ये केवल आपका जो मशीन रहेगा उसको रिवर्स करने के काम में आएगा, यानी जैसे ही करोगे आगे इस तरफ करोगे तो पीछे हो जाएगा। अब किसान भाई इसके फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्पीड के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। First speed, second speed, three speed. First speed के अंदर कुट्टी बारीक आएगी, लेकिन कैपेसिटी चार से पाँच टन के बीच में रहेगी। सेकंड स्पीड में कुट्टी मीडियम आएगी, लेकिन कैपेसिटी पाँच से छः टन के बीच में रहेगी। थर्ड स्पीड के अंदर इसकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी और मोटी साइज आएगी, लेकिन इसकी कैपेसिटी छः और सात टन के बीच में रहेगी। यहाँ पर हैंडल दिया हुआ है, आप इसे लॉक भी कर सकते हो कि हमें कंटिन्यू किस स्पीड पे चलाना है। यह मशीन आपको चार जॉइंट के साथ मिलती है, जैसा कि आप देख पा रहे हो, एक जॉइंट, दो जॉइंट, तीन जॉइंट, चार जॉइंट, और चारों जॉइंट नब्बे डिग्री के पेटियों से बने हुए हैं, जिससे कि आपको चलते समय किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे इसकी अगली तरफ आते हैं तो जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, सबसे पहले यहाँ पर बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर्स दिया हुआ है। और ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक नट लगेगा, ये स्प्रिंग, जबकि आपकी लेबर मजदूर लेबर कम माल देती है, कम चारा इसके अंदर देती है, तो इसकी दाब ज़्यादा कर दे, जिससे कि अधिक दाब लगकर चारा अंदर जाएगा तो कटिंग अच्छी आएगी। अगर आप ज़्यादा दे रहे हैं तो इसे आप अपनी इच्छा अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं, कम और ज़्यादा। इन रोलर की क्वालिटी देखिए किसान भाई कितनी अच्छी है। अगर इसकी हेड की साइज़ की बात करें तो 11 इंची इस मशीन में आपको हेड साइज मिलने वाला है। अगर इनकी रोलर की क्वालिटी की बात करें तो वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के, जिससे कि इस पर क्या है कि चारा लिपटने करने जैसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक इसके अंदर पराली स्पेशल मॉडल भी आता है। तो किसान भाइयों आप सोचते होंगे कि ये वाला मॉडल पराली के अंदर चलेगा, कुछ बहुत सारे किसान भाई कमेंट भी करते हैं कि पराली के अंदर कोई मॉडल सक्सेस नहीं हो रहा। तो किसान भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पराली के लिए अलग मॉडल बनता है। आप पराली के अंदर ज्वार बाजरे की कटिंग कर सकते हो, लेकिन ज्वार बाजरे वाली मशीन में आप पराली की कटिंग कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि उनके अंदर जो रोलर लगते हैं वो अलग क्वालिटी के लगते हैं, जिनसे कि उनको पराली के अंदर कोई दिक्कत नहीं आती है, बस रोलर के अंदर लिपटने जैसी दिक्कत आती है। लेकिन इस मशीन में वो दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये जो पराली के लिए स्पेशल मॉडल बनाते हैं ये ज्वार बाजरी वाला है। और जैसे कि आप ये पट्टा देख पा रहे हो कन्वेयर बेल्ट, इसका ये भी बहुत ही हेवी क्वालिटी का, जैसे कि चार पांच लेयर से बना हुआ है, जो कि आपको कभी भी टूटने करने जैसे कोई दिक्कत नहीं आएगी।
और यहाँ पर एक रोलर लगा हुआ है। अगर कुछ समय चलने के बाद में रोलर से अगर पट्टा लूज होता है तो इसे आप बहुत ही आसानी के साथ टाइट कर सकते हो। यहाँ पर एक सपोर्ट दिया हुआ है किसान भाई, जिनसे कि आपको क्या फ़ायदा होगा कि जब अपनी लेबर मजदूर माल ज़्यादा डालती है, इसके अंदर दबाव बढ़ेगा तो बेंड आने करने जैसे किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। और अगर इसके टायर की बात करें तो छः सोलह के इस मशीन में आपको टायर मिलेंगे। किसान भाई, मैंने टायर के बारे में आपको जानकारी दे दी कि छः सोलह के आपको इस मशीन में टायर मिले। अगर इस मशीन के आउटपुट की बात करें तो तीन जगह से आपका चारा निकलेगा। अगर आपको इस तरफ चारा लेना आपका तो इस तरफ भी ले सकते हो, उस तरफ नीचे की तरफ और ऊपर गाड़ी वाड़ी के अंदर लोड करोगे तो यानी तीन तरह से आपको सुविधा मिलती है। अब बात करते हैं कि इस मशीन में आपको क्या-क्या मिलेगा। सबसे पहले आपको इस मशीन की जबाड़ी के बारे में जानकारी देते हैं किसान भाई। देखिए, अगर आपको सबसे महत्वपूर्ण बाड़मेर, बालोतरा, जोधपुर, जैसलमेर का जो एरिया है वहाँ पर क्या है कि बारिश की थोड़ी कमी रहती है, तो उस कारण से वहाँ की जो फसल रहती है अपनी ज्वार बाजरे वाली, वो प्रॉपर तरीके से ग्रोथ नहीं हो पाती है उनकी। तो उनमें क्या है कि बिल्कुल छोटी-छोटी रह जाती है, जैसे कि हम बोलते हैं कि बहुत हल्की फसल, तो उनमें क्या है कि कटिंग की दिक्कत आती है। तो उसी कारण से इसमें यहाँ पर जवाड़ी के ऊपर एक पत्ती लगाई हुई है जो कि बिल्कुल ब्लेड इनके टच होकर चलेगी, ना तो जवाड़ी घिसेगी और उनको प्रॉपर अच्छी तरीके से कटिंग आएगी। इस कारण से इस मशीन में आपको एक जवाड़ी इस मशीन के साथ मिलती है। अगर ब्लेड की बात करें तो इस तरह से इस एक पैकेट में तीन ब्लेड है, मशीन में चार लगी हुई हैं, यानी कि इस मशीन में आपको पांच पैकेट फ्री में मिलते हैं। तो यानी पंद्रह ब्लेडें आपको इस मशीन के साथ मिलेगी। अगर ग्लैंडर की बात करें तो होंडा का कॉपर वाला ओरिजिनल ग्लैंडर आपको इस मशीन के साथ मिल रहा है। अगर आपकी डिमांड है कि हमें मशीन के ऊपर लगाना है तो आप मशीन के ऊपर भी लगवा सकते हो। किसान भाई, ग्लैंडर में आपको दिखाना चाहता हूँ कि ग्लैंडर किस क्वालिटी का है। होंडा का जो सबसे बेस्ट ग्लैंडर आता है वही ग्लैंडर। अगर इसकी पत्थर की बात करें तो जैसा कि आप डिजाइन देख पा रहे हैं, अगर इसकी ग्लैंडर की बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कॉपर वाला ओरिजिनल कॉपर वाला होंडा का ग्राइंडर इस मशीन में आपको साथ में मिल रहा है। किसान भाई, मैंने इस मशीन के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे दी। अब बात करते हैं कि चारा कौन कौन सी काटेगी, श्याम एग्रो इंडस्ट्री पे आपको क्या क्या मिलेगा। किसान भाइयों, आपको सभी प्रकार के चाप कटर मॉडल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपको पराली के लिए स्पेशल मॉडल लेना है, लकड़ी काटने का अगर आपको मॉडल लेना है, आपको छोटी kutti machine लेनी है, दो एच पी वाली, तीन एच पी वाली, पाँच एच पी वाली, ट्रैक्टर प्लस मोटर से चलने वाली, वो संपूर्ण आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। किसान भाई, अब आपको बताते हैं कि चारा कौन कौन सा काटेगा यह मशीन। तो गीला, सूखा, गन्ना, पराली, जो भी जिस भी प्रकार के आपके पास फसल है आप कटिंग करना चाहते हो तो कर सकते हो। और सबसे प्रॉफिट आप इसे बिजनेस के तौर पर भी यूज़ कर सकते हो। 3 स्पीड से आपको ये फ़ायदा मिले। और मेरा कहना यही है कि आप 3 स्पीड का गियर बॉक्स लो तो हांडी वाला ले, दो ही डिमांड करे, या तो ट्विंकल या आराम भी, क्योंकि सबसे बेस्ट ये आते हैं जिनसे कि आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है गियर बॉक्स में गिरारियाँ तोड़ने जैसी, लेकिन स्टील का इसमें गियर है जिससे कि आपको वो दिक्कत नहीं आएगी। मैंने इस मशीन के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे दी। अगर आपको ये मशीन खरीदना है तो जो स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहे हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हो और मशीन के बारे में और भी डीपली जानकारी ले सकते हैं। अगर आप केकड़ी से 500 किलोमीटर की डिस्टेंस पर हो तो मात्र आपको 1 से 2 दिन के अंदर ये डिलीवरी हो जाएगी। अगर 500 किलोमीटर प्लस है तो किसान भाई 4-5 दिन का प्रोसेसिंग टाइम लगेगा। तो किसान भाई फिर मिलते हैं एक और ऐसे शानदार और कमाल के वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर और आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक जय जवान जय किसान।